सितंबर का महीना चल रहा है और मार्केट में अभी कोई यू टर्न नहीं आया। पिछले छः महीने से मार्केट जिस दिशा में चल रही है नीचे की तरफ, उसी दिशा में ही चल रही है आगे। और अभी तक यहाँ पे कोई bitcoin ने यू टर्न नहीं लिया, बीच बीच में यू टर्न लिए, लेकिन यू टर्न लेके वहां से भी यू टर्न ले लिया वापस। तो पंप और डंप रहे हैं। सत्तर हजार के लेवल हमने पांच बार देखे, सत्तर हजार को पांच बार अटेम्प्ट किया bitcoin ने, लेकिन उन लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया, उस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पाया। और वो लेवल कभी भी टूट सकते हैं। इस सितंबर के एंड में सत्तर को हिट कर सकता है bitcoin, और अक्टूबर नवंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे इस मार्केट सिचुएशन में कौन से ऐसे crypto कॉइन्स हैं जो सबसे अच्छा और सबसे ज़्यादा बेनिफिट दे सकते हैं। देखो, सबसे अच्छा सबसे ज़्यादा बेनिफिट अगर आपको चाहिए cryptocurrency market में, आपको जाना पड़ेगा, चाहे आप कॉइन मार्केट पे जाओ, चाहे आप कॉइन गेको पे जाओ, सो मैनी crypto करेंसीज, एक से लेके सौ तक आप छानबीन करो सारे crypto कॉइन्स की। और मैं यहाँ पे आपको एक हिंट दे रहा हूं कि आपको ज्यादा से ज्यादा अगर गेन्स निकालने हैं ना मार्केट में, गलतियां हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, गलतियां मत कीजिएगा। अगर आपको सिंपली सबसे ज्यादा गेन्स लेने हैं, जो सरवाइव कर रहे हैं लो लेवल पे, उन कॉइन्स को उठाइए, है ना, जो माल सस्ते में पड़ा हुआ है, क्योंकि जब उनमें वॉल्यूम आएगा, जब वेल्स उनमें अच्छा वॉल्यूम डालेंगे, जब हैवी बुल रन आएगा ना, तो ऐसे कॉइन्स में जब हैवी वॉल्यूम आता है ना, तो ऐसे कॉइन्स हजारों परसेंट भी पंप कर जाते हैं, ठीक है। मैं बात कर रहा हूं लो कैप cryptocurrencies की। सौ से ऊपर जाइए, दो सौ से ऊपर जाइए, तीन सौ से ऊपर जाइए, कोई भी कैटेगरी का कॉइन हो, आर्टिफिशियल का हो, मेटावर्स का हो, एक चीज का ध्यान रखिएगा, उसकी रिसर्च कीजिएगा कि वो वॉल्यूम आने के बाद अच्छा पंप हो सकता है या नहीं हो सकता। लेकिन एक बात का ध्यान यहाँ रखने वाला ये भी है कि जो लो लेवल पे कॉइन चल रहे हैं वही आपको अच्छे गेन्स दिखा सकते हैं, उन्हीं से आप बहुत अच्छे प्रॉफिट्स बना सकते हो। हाई लेवल पे, हाई प्राइस पे खरीदोगे मिल जाएगा आपको प्रॉफिट, ठीक है, थोड़ा बहुत हो सकता है वहां से लॉस भी आपको मिले। मुझे लगता है उस रेंज में खरीदने का कोई फायदा नहीं है जो अभी भी नीचे रेंग रहे, क्योंकि बहुत सारे कॉइन्स ऐसे हैं जो अभी नीचे के लेवल पे सर्वाइव कर रहे हैं और इनके नए ऑल टाइम हाई लगेंगे सीधा, क्योंकि जब हैवी बुल रन आएगा ये आपको सीधा नए ऑल टाइम हाई लगाते हुए दिखेंगे बहुत सारे कॉइन्स। तो अगर आपको अच्छे बेनिफिट्स चाहिए तो low cap cryptos, low price वाले मंथली चार्ट उठाइए, वीकली चार्ट उठाइए, जितना नीचे चल रहा है, जितना नीचे, उस अपॉर्चुनिटी को मिस मत कीजिए। उठाना है तो माल सस्ता उठाइए, उठाना है तो डिप में बाय कीजिए, वरना बाय मत कीजिए, क्योंकि इस मार्केट में अगर आप हाई लेवल पे बाय कर रहे हो सारे cryptocurrency तो आपको ज्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा, आप उल्टा आप लॉस में भी जा सकते हो, ठीक है। तो ये सिंपल स्ट्रेटेजी है, बाय the dip, सस्ते में माल उठाइए और महंगे में और महंगे से महंगे में बेच दीजिए जब हैवी बुल रन आएगा तब।
सिंपल स्ट्रेटजी, ठीक है। तो आई होप इस छोटी सी स्ट्रेटजी को आप समझ गए होंगे, लेकिन स्ट्रेटजी है बहुत बड़े काम की स्ट्रेटजी है, ठीक है। रिसर्च कीजिए, बिना रिसर्च के कुछ मत खरीदिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।